नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का technicalmasti चैनल पर। यहां पर हम करते हैं मोबाइल फोन्स की Unboxing प्लस comparison, जिससे आपको एक नया मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत ना आए। तो आज की इस वीडियो में लेके आए हैं दो स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है वीवो का लेटेस्ट स्मार्टफोन vivo Y20i और दूसरा स्मार्टफोन हमारे पास है रियलमी का लेटेस्ट realme C15। दोनों मोबाइल की Unboxing करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स, लुक, डिजाइन और कैमरा पर। फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के प्राइस की। तो Vivo Y20i आपको सिंगल वेरिएंट मिलता है थ्री सिक्सटी फोर जीबी वाला, जो आपको मिलता है इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। ये आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टोर पर मिल जाएगा। इसमें आपको मिलती है three GB RAM, sixty four GB का इंटरनल स्टोरेज, रियर में आपको triple A I camera thirteen plus two plus two megapixel, front selfie camera eight megapixel और बैटरी आपको इसमें मिलती है फाइव थाउजेंड एम एच की। वहीं बात करें realme C15 की, तो ये आपको सिर्फ ऑनलाइन स्टोर पे मिलेगा और ये आपको ओनली इलेवन थाउजेंड रुपीज में मिलता है। और इसमें आपको टू वेरिएंट मिलते हैं, एक three G B thirty two G B जो आपको मिलता है दस हजार रुपये में, और ये है four G B sixty four G B variant, ये आपको मिलता है ग्यारह हजार रुपये में। और इसमें आपको मिलती है four G B RAM, sixty four G B का इंटरनल स्टोरेज, रियर में आपको क्वाड कैमरा मिलते हैं thirteen plus eight plus two plus two megapixel, front selfie camera eight megapixel और बैटरी आपको इसमें मिलती है सिक्स थाउजेंड एम एच की। बाकी वीडियो में आगे देखेंगे क्या क्या मिलता है हमें दोनों स्मार्टफोन में। खास बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हैं पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा दीजिए, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो ये आपको आईडी दिख रही होगी, technicalmasti ऑफिशियल नाम से आईडी है, आप यहां पर सर्च करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। बाकी वीडियो में बढ़ते हैं आगे, जल्दी से करते हैं दोनों मोबाइल के Unboxing को स्टार्ट। दोनों स्मार्टफोन आते हैं कुछ ऐसी पैकिंग के साथ। दोनों मोबाइल के बॉक्स में आपको मोबाइल का डिजाइन कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। वहीं बैक साइड में आपको मिलते हैं थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स, जिन्हें मैं वीडियो में आगे बताता रहूंगा। जल्दी से कर लेते हैं दोनों मोबाइल के बॉक्स को ओपन और सबसे पहले कंटेंट पे डालते हैं नजर। शुरुआत करते हैं Vivo Y20i से। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसके अंदर हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं। ये है SIM ejector pin, quick start guide, user manual, warranty card दिया गया है और साथ ही हमें मिल जाता है एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का मोबाइल कवर फोन की सेफ्टी के लिए। इसके बाद आता है स्मार्टफोन और मोबाइल पे कवर लगाने के बाद फोन का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। वहीं नजर डालें realme C15 में सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिसके अंदर सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual दिया गया है। मोबाइल कवर आपको इसमें नहीं दिया गया है। इसके बाद स्मार्टफोन फिलहाल इसे रख लेते हैं साइड में और अंदर देखें तो यहाँ पर आपको दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर चार्जर अडेप्टर और यूएसबी केबल दी गई है। तो Vivo Y20i में आपको नॉर्मल 10 what का चार्जर दिया गया है 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग के साथ, यानी कि साढ़े ग्यारह हजार रुपए आप खर्च करते हैं और आपको एक नॉर्मल चार्जर इसमें मिलता है। और realme C15 में आपको ग्यारह हजार रुपए खर्च करने पे एक 18 वॉट का फास्ट चार्जर भी इसमें मिल जाता है जिसकी आउटपुट रेटिंग है 5 वोल्ट 2 एम्पियर, 9 वोल्ट 2 एम्पियर की, यानी कि ये 6000 एम एच की बैटरी को काफी फास्ट चार्ज करेगा। यूएसबी केबल की बात करें तो दोनों ही मोबाइल में हमें माइक्रो यूएसबी केबल मिलती है, टाइप सी यूएसबी केबल आपको दोनों मोबाइल में नहीं मिलती है। यह है दोनों स्मार्टफोन। फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। दोनों स्मार्टफोन का साइज बिल्कुल एक जैसा लग रहा है दोनों स्मार्टफोन का, और दोनों ही मोबाइल में हमें स्क्रैच कार्ड पहले से लगे हुए मिल जाते हैं जो कि काफी टाइम तक साथ निभाते हैं। बाकी आप इसमें टेम्पर्ड ग्लास भी लगा सकते हैं। दोनों मोबाइल के बैक साइड का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। हालांकि दोनों मोबाइल में आपको प्लास्टिक बॉडी दी गई है, लेकिन यहाँ पर आपको काफी अच्छी ग्लास फिनिश देखने को मिलती है और इसका बैक पैनल बिल्कुल प्लेन है। Realme C15 में आपको कर्वी बैक पैनल दिया गया है और इसमें बैक साइड में काफी अच्छे डिजाइनिंग की गई है और इसमें थोड़े से रिजेस मिलते हैं जिनमें स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं, यानी कि आप विदाउट कवर इसे यूज करो तो स्क्रैच आने के काफी कम चांस है। लेकिन वहीं अगर आप Vivo Y20i को यूज करते हो बिना कवर के, खाली स्क्रैचेस आपको इसमें देखने को मिलेंगे। वहीं कैमरा का जो ये उभार है काफी ऊपर है, विदाउट कवर अगर आप यूज करते हैं तो यहां पर भी आपको स्क्रैचेस आने के काफी चांस रहते हैं। दोनों मोबाइल के रियर कैमरा पे नजर डालें तो Vivo Y20i में आपको ट्रिपल कैमरा दिए गए हैं, 13 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के। 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का हमारा माइक्रो कैमरा हो गया और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको इसमें दिया गया है। साथ ही एलईडी फ्लैश लाइट आपको इसमें मिल जाती है। फ्रंट में आपको ड्रॉप नॉच के अंदर 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा मिलता है। वहीं नजर डालते हैं Realme C15 पे, तो इसमें आपको क्वाड कैमरा दिया गया है। कैमरा सेटअप कुछ ऐसा है और यहां पर हम देख सकते हैं इसमें हमें मिलते हैं 13 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के चार कैमरा। 13 मेगापिक्सल हमें मेन कैमरा मिलता है और इसमें 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा ऐड किया गया है। बाकी 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा और 2 मेगापिक्सल का रेट्रो लेंस यहां पर दिया गया है with LED flash light. Front में ड्रॉप नॉच के अंदर इसमें भी आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। बाकी Realme C15 में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर यहां पर दिया गया है और Vivo Y20i में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर यहां पर दिया गया है, यानी कि पावर ऑन की भी यही है और फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहीं से आप यूज कर सकते हैं। दोनों मोबाइल के राइट साइड में हमें पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स एक साथ मिल जाते हैं। ऊपर की साइड कुछ नहीं दिया गया है। लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे, जिसमें दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ यूज किए जा सकते हैं। और नीचे की साइड देखें तो यहाँ पर आपको बिल्कुल एक जैसा सेटअप देखने को मिलता है। 3.5 mm का audio jack, primary mic charging jack और स्पीकर ग्रिल। वहीं नजर डालें दोनों मोबाइल के डायमेंशन पर तो दोनों मोबाइल की हाइट की बात कर लेते हैं तो Vivo Y20i की हाइट है 164.41 मिलीमीटर, Realme C15 की हाइट है 164.5 मिलीमीटर। विड्थ की बात करें तो Vivo Y20i की विड्थ है 76.32 mm की और Realme C15 में आपको 75.9 mm की विड्थ मिलती है। थिकनेस की बात करें 8.41 mm की थिकनेस के साथ आता है Vivo Y20i और 9.8 mm की थिकनेस के साथ आता है Realme C15, यानी कि Realme C15 थोड़ा सा मोटा है। बाकी दोनों मोबाइल की पावर को हमने ऑन किया हुआ है, ब्राइटनेस भी दोनों की हमने कर दी है फुल। तो यहाँ पर हम शॉर्टकट में देखें तो काफी ऑप्शन आपको शॉर्टकट में देखने को मिल जाते हैं। दोनों ही मोबाइल में आपको आई प्रोटेक्शन भी मिल जाता है, ये हमने कर दिया है इनेबल। फिर से इसे डिसेबल कर लेते हैं और डार्क मोड भी आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हमने दोनों मोबाइल में डार्क मोड सेट कर दिया है। तो डार्क मोड के बाद कुछ ऐसा हमें देखने को मिलती है, पूरी स्क्रीन ब्लैक ही ब्लैक आपको देखने को मिल रही होगी। वहीं इसे आप कर लेते हैं डिसेबल और आइकन हमें बिल्कुल सेम देखने को मिल रहे हैं दोनों स्मार्टफोन में। साइज देख सकते हैं आइकन का बिल्कुल सेम दिया गया है और यूजर इंटरफेस देखें तो दोनों ही मोबाइल में स्क्रॉल अप करने पर आपको सारी ऐप्स देखने को मिल जाती है। और दोनों ही मोबाइल में अच्छी बात है, आपको फालतू की प्री इंस्टॉल ऐप नहीं दी गई है। चलिए बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के डिस्प्ले साइज की। तो Vivo Y20i में आपको 6.51 इंच की HD plus IPS LCD मिलती है। Realme C15 में आपको 6.52 इंच की HD plus IPS LCD दी गई है। दोनों मोबाइल का एस्पेक्ट रेशियो 20:9 का है। स्क्रीन रेजुलेशन आपको बिल्कुल सेम मिलता है 720 इंटू 1600 पिक्सल का। पिक्सल डेंसिटी 270 ppi की। और जीपीयू की बात करें तो Vivo Y20i में आपको एड्रीनो 610 का जीपीयू मिलता है और Realme C15 में आपको IMG Power VR GE 83200 का जीपीयू दिया गया है। चलिए अब नजर डालते हैं दोनों मोबाइल की सेटिंग में। Vivo Y20i में आपको सिस्टम मैनेजमेंट का ऑप्शन दिया गया है, जिसके अंदर आपको मिलता है about phone section. Funtouch OS पे ओवर करता है और इसका वर्जन है 10.5। एंड्रॉइड वर्जन आपको इसमें मिलता है लेटेस्ट 10Q। बाकी आपको इसमें three GB RAM, sixty four GB का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी को आप टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक इसमें बढ़ा सकते हैं। Android Android security patch level आपको 1 अगस्त 2020 का दिया गया है। प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 का आपको इसमें प्रोसेसर मिलता है, जो कि क्लॉक्ड है 1.8 गीगाहर्ट्ज का। वहीं नजर डालते हैं Realme C15 की सेटिंग में, तो इसमें आपको अबाउट फोन सेक्शन में जाना है और यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। डिवाइस नेम दिया गया है, Realme UI version आपको इसमें मिलता है 1.0 का। एंड्रॉइड वर्जन इसमें भी आपको लेटेस्ट 10Q मिल जाता है। एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल 5 जुलाई 2020 का दिया गया है और इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है MediaTek Helio G35 का, जो कि 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर पर क्लॉक्ड है। बाकी फोर जीबी रैम है, सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल स्टोरेज, जिसमें से लगभग फिफ्टी जीबी अवेलेबल है यूज करने के लिए। बाकी आप इसमें भी एक्सपेंडेबल मेमोरी को टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक बढ़ा सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को नॉर्मल मोड में हमने कर दिया है ऑन, तो कैमरा क्वालिटी आपको दोनों स्मार्टफोन से काफी अच्छी देखने को मिल रही है, लेकिन कलर आपको Realme C15 में ज्यादा अच्छे देखने को मिलते हैं। जूम करके देख लेते हैं तो Realme C15 से आप फोर एक्स तक ही जूम कर सकते हैं। वहीं Vivo Y20i से भी जूम करें तो यहाँ पर दोनों ही मोबाइल से आप ओनली फोर एक्स तक ही जूम कर सकते हैं। तो जूम करने के बाद आप देख सकते हैं कलर में डिफरेंट हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ फिर भी कलर आपको Realme C15 में ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो कैमरा क्वालिटी आपको Realme की ज्यादा अच्छी मिलती है Vivo Y20i से। वहीं सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पर हम दोनों मोबाइल से दोनों मोबाइल से ली गई सेल्फी आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कलर आपको realme C15 से ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं। बाकी दोनों ही मोबाइल में आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। तो फ्रेंड्स ये थे दोनों स्मार्टफोन। Vivo Y20i mobile सही है, लेकिन प्राइस इसका सही नहीं है। इससे अच्छा मोबाइल आपको realme C15 पाँच सौ रुपये कम में मिल जा रहा है फोर जी बी वेरिएंट। बाकी Vivo Y20i में ना ही आपको फास्ट चार्जर मिलता है, बैटरी आपको इसमें मिलती है फाइव थाउजेंड एम एच की, जबकि realme C15 में आपको अठारह वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है और इसमें आपको क्वाड कैमरा मिल जाते हैं। बाकी पसंद अपनी अपनी, आप अपनी पसंद कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दें।